नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज हम बात करते हैं SIV fitted conventional loco में जो Auxiliary control circuit है वो कैसे काम करती है और कंप्रेसर अगर हमारा नहीं चल रहा है या ब्लोअर हमारा नहीं चल रहा है तो उसकी क्या ट्रबल शूटिंग की जाएगी। इस फिगर को देखिए और इससे समझने की कोशिश करिए कि हमारे ब्लोअर और कंप्रेसर कैसे चलते हैं। इस सर्किट को सीसीए फ्यूज से सुरक्षा प्रदान की गई है और अगर सीसीए फ्यूज सही है तो पहले ब्लोअर वाला देखते हैं हम लोग। डीजे अगर लगा है तो ये एनओआई डीजे का बंद रहेगा और जब हम B L V N T on करेंगे, मान लिया हम कैब वन में हैं, तो जैसे ही ऑन करेंगे इस तरह QSVM RELAY को सप्लाई मिलेगी। और चूँकि QSVM RELAY में दो सेकंड का टाइम डिले है इसलिए ये रिले दो सेकंड बाद इनर्जाइज होगी और एसआईवी के ऊपर जो BLVMT का एनसीआई लगा है वो खुल जाएगा, जिससे एसआईवी एक बार बंद होगा और QSVM का एनओआई दो सेकंड बाद चूँकि लग रहा है इसलिए एसआईवी एक बार बंद होगा, फिर दो सेकंड बाद वो स्टार्ट होगा और पूरी तरह से एसआईवी को रैंप अप होने में लगभग 10 से 12 सेकंड लग जाता है, यानी कुल मिला के लगभग 14 सेकंड बाद एसआईवी हमारा स्टार्ट होगा। लेकिन उस बीच जैसे हम BLVMT on करते हैं, अगर हम ट्रैक्शन में हैं तो ये सीटीएफ का एनओआई लगा रहेगा और HVRH की पोजीशन अगर एक या तीन पे है तो हमारी C 107 कॉन्टेक्टर लग जाएगा। और इसी तरह HVMT one के एक और तीन पोजीशन पे हमारा C 105 और HVMT two के एक और तीन पोजीशन पे हमारे C 106 में सप्लाई पहुंच जाएगी और ये तीनों ब्लोअर के कॉन्टेक्टर लग जाएंगे। लेकिन अभी हमारे ब्लोअर चलेंगे नहीं क्योंकि एसआईवी अभी स्टार्ट नहीं हुई है पूरी तरह, वो उसको 12 से 14 सेकंड लग जाएगा। ये ऑफ लोड ब्लोअर हमारे बंद हो जाएंगे। अब इसी में बात कर लेते हैं इसकी ट्रबल शूटिंग की अगर हमारे ब्लोअर नहीं चले तो क्या किया जाएगा। अब अगर हमारे ब्लोअर नहीं चले तो हम देखेंगे कि हमारे तीनों ब्लोअर के कॉन्टेक्टर नहीं लगे हैं या कोई एक। अगर कोई एक या दो ब्लोअर के कॉन्टेक्टर नहीं लगे हैं तब हम कॉन्टेक्टर ना लगने वाली ट्रबल शूटिंग करेंगे, जिसका एक वीडियो हमने बना भी रखा है कि अगर कॉन्टेक्टर नहीं पिकअप हो रहा है तो उसमें क्या-क्या चीज़ चेक किया जाएगा। तो उसमें आने वाली सप्लाई को हम देखते हैं, पायलट को चला के उसके पायलट का फ्री मूवमेंट चेक कर लेते हैं और अगर सब कुछ हमको सही दिख रहा है तो उसको पूरी सावधानी अपनाते हुए उसको वेज भी किया जा सकता है। दूसरी कंडीशन ये आई कि हमारे तीनों ब्लोअर के कॉन्टेक्टर नहीं लगे हैं, तो उसके लिए जो ट्रबल शूटिंग है, पहला तो ये होना चाहिए कि हमारा BLVMT क्लोज हो, BLVMT हमने ऑन कर रखा हो। दूसरा ये कि BLVMT को हमने ऑन तो किया लेकिन उसका इंटरलॉक वो लग नहीं रहा है, तो ऐसी अवस्था में चूंकि SIV तो स्टार्ट रहेगा BLVMT के NCI से, लेकिन ये जो हमारे ब्लोअर के तीनों कॉन्टेक्टर हैं ये नहीं लग पाएंगे, तो हम BLVMT switch को दो तीन बार ऑन ऑफ करके ट्राई कर लेंगे। इससे भी कोशिश किया नहीं हुआ तो तीसरा ये है कि हम कैब चेंज करके एक बार कोशिश कर लेंगे। हो सकता है हमारे इस कैब में BLVMT का जो BL की है वही ख़राब हो गया हो और उस पर भी नहीं हो रहा है, तो हम सुरक्षा की कार्रवाई करते हुए ब्लोअर के कॉन्टेक्टर को वेज कर सकते हैं और TLC को सूचित कर देंगे। एक चीज़ बस इसमें ये ध्यान रखेंगे कि अगर हमने C107 को वेज किया है तो हम RB यानी डायनेमिक ब्रेक का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता है SIV में C107 या C108 इन दोनों में से कोई एक ही लगता है, और अगर हमने C107 को वेज कर रखा है तो C108 हमारा यानी MVRF नहीं चल सकता, इसलिए डायनेमिक ब्रेक का यूज़ नहीं करेंगे। अब इस सर्किट के दूसरे पार्ट में हम आते हैं, कंप्रेसर के सर्किट को हम देखते हैं कि कंप्रेसर हमारे कैसे चलते हैं। तो CCA से इधर भी आ रही है सप्लाई, लेकिन जब हमारा SIV काम करने लगेगा, उसके काम की जांच करने वाली रिले QCON इनर्जाइज हो जाएगी, तब उसका ये NOI QCON का लगेगा। और इधर से आते हुए चूँकि हमारे C101, C102 और C103 contactor तीनों अभी खुले हुए हैं, तो तीनों का NCI लगा रहेगा, जिसके कारण हमारी Q119 relay में सप्लाई पहुंच जाएगी। और जब इसमें सप्लाई पहुंचेगी, ये पिकअप होगा, तो Q119 का जो NOI है ये व्यूल के ऊपर जो है ये लग जाएगा और तीनों व्यूल को सप्लाई मिल जाएगी। व्यूल मतलब इलेक्ट्रो वाल्व फॉर अनलोडर। ये अनलोडर वाल्व जो होता है वो कंप्रेसर और NRV के बीच में लगा होता है, और ये इसलिए लगाया जाता है कि जब भी हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो तो ऑफ लोड स्टार्ट हो। जब हम BLCP को ऑन करते हैं, यहाँ पे देखिए BLCP लगा हुआ है, जब हम BLCP को ऑन करते हैं सप्लाई आ गई नीचे और RGCP फिर लगा है। RGCP मतलब कंप्रेसर का रेगुलेटिंग गवर्नर। MR जो प्रेशर होता है कन्वेंशनल में वो 8 से 9.5 के बीच में मेंटेन रहता है, जिसको RGCP maintain रखता है। जब हमारा प्रेशर 8 kg से कम रहता है तो RGCP कठिन अवस्था में रहती है और इधर से सप्लाई हमारी आके इधर से होते हुए QTD 101 को।
और ये जो QTD 101 है इसमें 5 सेकंड का टाइम डिले है, तो 5 सेकंड बाद QTD 101 का ये वाला NOI ये बंद होगा और इधर से सप्लाई हमारी HCP के पोजीशन के अनुसार C 101 और C 102 में पहुंच जाएगी। और C 103 में सप्लाई चली जाती, लेकिन Q 119 का ये जो NCI लगा है ये इस समय क्या है, चूँकि Q 119 energise है इसलिए NCI खुला हुआ है। लेकिन जैसे ही C 101 और C 102 में सप्लाई गई, वैसे ही जो Q 119 के ऊपर हमारे C 101 और C 102 का NCI लगा है ये ओपन हो जाएगा और हमारे Q 119 की सप्लाई कट जाएगी। चूँकि Q 119 में 5 सेकंड का टाइम लैग है, इसलिए इसकी सप्लाई कटने के बावजूद ये 5 सेकंड तक पिकअप बना रहता है। और 5 सेकंड बाद जब ये डी एनर्जाइज होगा तब व्यूल के ऊपर ये जो है Q 119 का NOI ये खुलेगा और तीनों व्यूल की सप्लाई हमारी कट जाएगी। साथ ही साथ Q 119 का NCI बैठेगा C 103 के ऊपर और HCP के पोजीशन के अनुसार C 103 में भी सप्लाई पहुंचेगी और C 103 कॉन्टेक्टर भी लग जाएगा और हमारा तीसरा कंप्रेसर चल जाएगा। फिर से इस चीज़ को समझिए, जब हमने BLCP on किया और MR pressure 8 kg से कम था तो सबसे पहले QTD 101 में सप्लाई गई, और चूंकि 5 सेकंड का टाइम डिले है तो BLCP on करने के 5 सेकंड बाद C 101 और C 102 कॉन्टेक्टर लगेंगे, जिससे हमारे दो कंप्रेसर चलेंगे। और उसके अगले 5 सेकंड बाद हमारा C 103 कॉन्टेक्टर लगेगा, जिससे कि तीसरा कंप्रेसर चलेगा। किस कारण से? क्योंकि C 103 के ऊपर Q 119 का NCI लगा है और Q 119 में 5 सेकंड का टाइम लैग होता है। जब MR pressure हमारा 9.5 हो जाता है तब ये RGCP का जो कटिंग पोजीशन है ये यहाँ से खुलता है और कटआउट वाली पोजीशन में चला जाता है और VEAD को डायरेक्ट सप्लाई मिल जाती है, जिसके कारण हमारी C 101, C 102, C 103 की सप्लाई कट जाएगी और Q 119 के ऊपर जो NCI तीनों लगे हैं 101, 102, 103 के, ये तीनों NCI फिर से लग जाएंगे और Q 119 relay energise हो जाएगी। और Q 119 relay energise होने के कारण ये Q 119 का NOI जो व्यूल के ऊपर लगा हुआ है ये बंद होगा और तीनों व्यूल को भी सप्लाई मिल जाएगी।
फिर जब वापस प्रेशर 8 केजी से कम होगा तो फिर से ये R G C P cut in position में जाएगा और QTD 101 को सप्लाई देगा, जिसके कारण 5 सेकंड बाद C 101 और C 102 लगेंगे। उसके अगले 5 सेकंड बाद C 103 लगेगा, क्योंकि Q 119 डी एनर्जाइज हो चुकी होती है। इस तरह ये प्रक्रिया चलती रहती है। अब इस सर्किट में देखिए, यहाँ C 103 के ऊपर HCP का एक 3 नंबर का स्विच दिया हुआ है। ये क्यों दिया है? किसी कारण से जब ट्रबल शूटिंग के समय हमको केवल तीसरा कंप्रेसर चलाना है और उस समय हमने HCP 3 number पे किया और ये अगर स्विच का बाईपास रास्ता ना दिया होता तो चूंकि शुरुआत में 101, 102, 103 सभी खुले रहते हैं तो 101, 102, 103 का ये वाले जो NCI हैं ये लगे रहेंगे, जिसके कारण Q 119 relay हमारी परमानेंट एनर्जाइज बनी रहेगी। और जब परमानेंट एनर्जाइज बनी रहेगी तो C 103 के ऊपर वाला ये Q 119 का NCI ना खुल पाता। इसलिए HCP के 3 नंबर के पोजीशन को Q 119 के NCI के बाईपास में दिया गया है। अब बात कर लेते हैं कि अगर कंप्रेसर ना काम कर रहा हो तो हम क्या ट्रबल शूटिंग करेंगे। तो सबसे पहले BLVMT on करके हम ब्लोवरों का चलना कंफर्म कर लेंगे। अगर हमारे ब्लोवर भी नहीं चल रहे होंगे, इसका मतलब ये हो सकता है कि हमारा SIV ही ना काम किया हो और हमारा QCON का NOI ही ना लग पाया है, क्योंकि QCON energise तभी होगा जब SIV काम करेगा। लेकिन हमने देखा कि ब्लोवर हमारे चल रहे हैं। तो इसमें देखिए कई चीज़ें हैं। एक तो हमने BLCP on कर रखा था, उस समय नहीं चला कंप्रेसर, तो सबसे पहला काम होगा कि हम BLCP को 2-3 बार चलाकर देख लेंगे। उससे भी नहीं होता है तो सेकंड हमारा काम रहेगा कि हम BLCPD को हम ऑन कर देंगे। अगर हमारा BLCP switch ख़राब है या RGCP माल फंक्शनिंग कर रहा है तो BLCPD वाले रास्ते से हमारी कंप्रेसर चल जाएंगी, क्योंकि BLCPD, BLCP switch और RGCP दोनों को बाईपास कर रहा है। इससे भी काम नहीं हुआ तो हम QCON relay, ये जो लगी हुई है, इस QCON relay को चेक करेंगे, इसका एनर्जाइज होना देखेंगे, क्योंकि जब ये एनर्जाइज होगा तभी ये हमारा NOI यहाँ पे लगेगा।
और QCON जब इनर्जाइज होता है तभी L S C H B A की भी बत्ती बुझती है, वहाँ से भी हम ये चीज़ समझ सकते हैं। तो अगर QCON हमारा डी एनर्जाइज है तो उसको हमको इनर्जाइज हालत में वेज करना पड़ेगा। वहाँ पे हमको ये सावधानी रखनी पड़ेगी कि जब भी हम QCON को वेज करेंगे तो दो चीज़ें देखनी पड़ेंगी। एक तो कि क्योंकि Q एक सौ अट्ठारह के ऊपर डीजे control circuit में Q एक सौ अट्ठारह रिले पे QCON का एन सी आई परमानेंट खुल जाएगा शुरू से ही, तो हमको जब डीजे लगाना होगा तो हम Q एक सौ अट्ठारह और B P to D J की सहायता से डीजे क्लोज करेंगे और बी पी टू डीजे को एल एस डी जे बुझते ही उसको छोड़ देंगे और Q एक सौ अट्ठारह को से हाथ तब हम हटाएंगे जब सारी आगजलियाँ हमारी चल जाएं। पहला ये। दूसरा ये कि जब भी हमको न्यूट्रल सेक्शन पार करना है और हमको डीजे खोलना है उस समय हम बी एल सी पी को भी ऑफ कर देंगे। नॉर्मली हम बी एल सी पी को ऑफ नहीं करते हैं क्योंकि ये QCON का एन ओ आई खुल जाता है तो एक साथ सारे ऑक्सिलरियाँ नहीं चलेंगी, आठ ही चलेंगी। लेकिन जब ये QCON हमारा वेज है तो ग्यारह ऑक्सिलरियाँ चल जाएंगी, इसलिए सावधानी के तौर पे बी एल सी पी को ऑफ कर देना पड़ेगा। अब हमने चेक किया कि ये QCON भी सही है, तो हमारा अगला पॉइंट है कि QTD 101 जो ये है रिले, इसको हम चेक करेंगे कि ये इनर्जाइज है हो रहा है कि नहीं। अगर ये इनर्जाइज नहीं हो रहा है, डी एनर्जाइज है, तो हम इसको इनर्जाइज हालत में वेज करेंगे। सावधानी हमको क्या रखना पड़ेगा कि डीजे बंद करने से पहले हमको बी एल सी पी को खोल देना है। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होता है कि जैसे ही एस I we start होगी, QCON हमारा इनर्जाइज होगा, तो आठ आगजलियाँ पाँच तो डायरेक्ट चल रही हैं और तीन ये ब्लोअर वाली ऑफ लोड साथ में चल जाती हैं। और जब QCON भी इनर्जाइज हो जाएगा एस I we के चलते, तो QTD 101 ही पाँच सेकंड का डिले कराती है इन दो कंप्रेसर को चलने में। और अगर हमने QTD 101 को वेज कर रखा है तो ये दोनों कंप्रेसर भी एक साथ चल जाएंगे, यानी एस I we से टोटल दस आगजलियाँ चल जाएंगी। इसलिए अगर QTD 101 को भी हम वेज करते हैं तो भी हमको बी एल सी पी को ओपन कर देना पड़ेगा जब भी डीजे हम ओपन करेंगे। और डीजे क्लोज करने के बाद जब L S C H B A बुझ जाएगा उसके पाँच सेकंड बाद हम बी एल सी पी को ऑन करेंगे। और अब भी अगर सफलता नहीं मिलती है, तीनों हमारे कंप्रेसर के कॉन्टेक्टर नहीं लग पा रहे हैं, तो अब हम टी एल सी को सूचित कर सकते हैं। जनरली हम कंप्रेसर के कॉन्टेक्टर को वेज नहीं कर सकते हैं क्योंकि उस समय एस I we पर अधिक लोड पड़ेगा, क्योंकि ब्लोअर के कॉन्टेक्टर ऑफ लोड पहले से बंद हो चुके हैं और हम कंप्रेसर के भी कॉन्टेक्टर को अगर वेज कर देंगे तो इतनी सारी आगजलियाँ एक साथ चल जाएंगी। तो जनरली इसको करना नहीं है, लेकिन अगर हम ब्लॉक सेक्शन में खड़े हो गए, हमको ब्लॉक सेक्शन क्लियर करना है, एम आर प्रेशर है नहीं, एम आर प्रेशर हमको चाहिए, तो उस समय हम कंप्रेसर के कॉन्टेक्टर को वेज कर सकते हैं, लेकिन ऐसी परिस्थिति में हम एक ब्लॉक आइसोलेट कर देंगे। और ब्लॉक आइसोलेट का मतलब H V S L one, H V S I one और H V M T one, इन तीनों को हम कहाँ कर देंगे, जीरो पे कर देंगे। और जब जीरो पे कर देंगे तो हमारे तीन ऑक्सिलरियाँ काम से अलग हो जाएंगी। इस तरह एस I V पर लोड नहीं पड़ेगा उतना ज़्यादा और हम ब्लॉक सेक्शन एक ब्लॉक को आइसोलेट करके ब्लॉक सेक्शन क्लियर कर सकते हैं। इधर एक सर्किट और दिख रही होगी आप लोगों को, एस I V वाले सर्किट में जिसमें एस I V fitted होता है उन लोगों में सी एक सौ सात यानी एम वी आर एच और सी एक सौ आठ यानी एम वी आर एफ दोनों थ्री फेज ऑक्सिलरी मोटर हैं। चूँकि एस I V पे लोड ना पड़े इसलिए दोनों में से एक ही ऑक्सिलरी इन दोनों में से चलती है। तो उसकी सर्किट यहाँ देख लीजिए। जब हमारा एम वी आर एफ काम नहीं कर रहा होता है उस समय Q V R F relay de energize रहती है, जिसके कारण LSDBR का लैंप जलता रहता है। जब हम एम पी को पी पे ले जाते हैं और हमको डायनेमिक लगाना होता है तो ये जी आर जीरो से पाँच वाले इंटरलॉक के थ्रू, चूँकि हम डायनेमिक में ले गए हैं यानी एम पी को पी पे, तो C T F one two three सब ब्रेकिंग में चली जाएंगी, ये हमारा इंटरलॉक लगा रहेगा। और अगर ट्रैक्शन मोटर कटआउट स्विच यानी H M C S one और टू दोनों एक पे है तो ये दोनों हमारे स्विच का इंटरलॉक लगा रहेगा, जिसके कारण हमारा सी एक सौ पैंतालीस कॉन्टेक्टर पिकअप हो जाएगा, जिससे A T F E X में सप्लाई जाएगी और डायनेमिक में हमारी सर्किट पूरी हो जाएगी। और जैसे ही सी टी एफ हमने ब्रेकिंग में किया, सी एक सौ सात के ऊपर लगा ये सी टी एफ ट्रैक्शन वाला इंटरलॉक ये खुल जाएगा, जिससे हमारा सी एक सौ सात डी एनर्जाइज हो जाएगा। और सी एक सौ सात कॉन्टेक्टर के खुलते ही उसका एन सी आई यहाँ पे देखिए लगा, और जैसे ही हम डायनेमिक में नाच खोलेंगे उससे हमारे सी एक सौ आठ को सप्लाई मिल जाएगी, क्योंकि सी एक सौ आठ के ऊपर जी आर जीरो पे है तो उसका ओपन इंटरलॉक लगा, यानी जब जी आर जीरो रहेगा तो ये ओपन रहेगा। तो जैसे ही हम डायनेमिक में पहला नाच लेंगे ये कॉन्टेक्टर लगेगा और सी एक सौ आठ पिकअप हो जाएगा, जिसके कारण डीजे कंट्रोल सर्किट में क्यू एक सौ अट्ठारह के ऊपर जो सी एक सौ सात लगा है वो उसका एन ओ आई खुलेगा और सी एक सौ आठ का एन ओ आई बंद हो जाएगा। चूँकि सी एक सौ आठ एम वी आर एफ का है, एम वी आर एफ चलने लगेगा, उसके काम की जांच करने वाली रिले क्यू वी आर एफ है, तो क्यू वी आर एफ का ये एन ओ आई लगेगा और इधर से भी सप्लाई सी एक सौ पैंतालीस में पहुंचती रहेगी। और जब हम डायनेमिक में पाँच नाच से ऊपर भी चले जाएंगे तो ये वाला रास्ता भले ही बंद हो जाए, लेकिन Q Q V R F के एन ओ आई से हमारा डायनेमिक सर्किट पूरी रहेगी।
चूँकि QVRF relay pickup हो गई है तो LSDBR के ऊपर लगा जो NCI है QVRF का, वो खुल जाएगा और LSDBR का लैंप बुझ जाएगा। ये कब होगा? जैसे ही हम पहला नाच लेंगे वैसे ही LSDBR का लैंप बुझ जाएगा। लेकिन अगर MVRF हमारा काम नहीं किया या QVRF relay energise नहीं हुई, तब उस समय क्या होगा कि ये QVRF का जो NOI हमने यहाँ बताया लग जाएगा, ये नहीं लग पाएगा और LSDBR के ऊपर जो NCI है ये परमानेंट QVRF का लगा रह जाएगा। उससे LSDBR की लैंप लगातार जलती रहेगी और पाँच नाच तक तो GR zero से पाँच वाला कांटेक्ट हमारा लगे रहेगा, लेकिन जैसे ही हम डायनेमिक में छठा नाच लेंगे वैसे ही हमारा डायनेमिक सर्किट ओपन हो जाएगा, C एक सौ पैंतालीस खुल जाएगा और डायनेमिक कट जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सर्किट आप लोगों के समझ में आ गई होगी। और अगर ब्लोअर नहीं चल रहा है SIV में या कंप्रेसर नहीं चल रहा है तो उसकी ट्रबल शूटिंग कैसे करेंगे। Thank you.